Hi everyone, this is Pawan Sharma. आज निफ्टी ने 22,200 के ऊपर जाकर एक हाई बनाया, क्लोजिंग भी उसी के आसपास रहा 196 का। अगर हम बात करें बैंक निफ्टी की तो वो 47,000 के ऊपर क्लोजिंग कर चुका है और ये दोनों की मोमेंटम HDFC Bank की वजह से हुआ। ये बात हमने एक दो दिन पहले भी कहा था कि HDFC Bank में बॉटम बाइंग शुरू हो गई है, तो अकेला HDFC Bank भी मार्केट को लिफ्ट करा सकता है। आज HDFC Bank ने 80 पॉइंट का कंट्रीब्यूट किया है निफ्टी की मूवमेंट में, तो टोटल अगर 73 है तो उसमें से मैक्सिमम तो HDFC Bank का है और अभी तो इसमें बाइंग शुरू हुआ है। ये मुझे लगता है अगर दो चार दिन और चलेगा, क्योंकि किसी भी हैवी वेट में जब बाइंग शुरू होती है तो बहुत लंबा नहीं होता, ये बात समझेगा, बट हाँ चार पाँच दिन, एक हफ्ता, दस दिन मैक्सिमम रह सकता है, तब तक हम पॉजिटिव रहेंगे। और अगर आपको याद हो कि ट्वेंटी फोर्थ का टारगेट तो हम ट्वेंटी फोर्थ फेब का टारगेट तो हम पहले लेकर चल रहे थे, दो दिन हमारे पॉजिटिव निकल गए हैं। अब हमारे पास नया आउटलुक क्या है? नया आउटलुक अगर हम ओआई की बात करें तो वो भी पॉजिटिव है। HDFC Bank की वजह से बैंक निफ्टी, बांक निफ्टी भी पॉजिटिव है। फाइनेंशियल निफ्टी में मॉर्निंग में जो हम टेलीग्राम पर बात कर रहे थे कि काफ़ी अच्छी मोमेंटम है, ऑफकोर्स हमें वो जो एक पुश था वो नहीं मिल पाया, बाद में दूसरे ट्रेड में हमने थोड़ा सा अर्न किया, बट वो जो पुश था वो मॉर्निंग में नज़र आ गया था। आज Axis bank, ICICI bank, Bajaj finance, तो जितने भी हमारी फाइनेंस कंपनीज थी उनमें हमें बाइंग देखने को मिली और उसका direct impact Nifty, bank Nifty और फाइनेंशियल निफ्टी तीनों के अंदर देखने को मिला। और कल का अगर आपको ओआई याद हो, तीनों ही पॉजिटिव बिल्डअप शो कर रहे थे, आज भी ये कंटिन्यू रहेगा। हमारे पास 22,000 का मैक्सिमम सपोर्ट शिफ्ट हो गया है, 22,100 पे काफ़ी अच्छा सपोर्ट अभी बनना शुरू हो गया है। जो रेसिस्टेंस हमारे पास 22,200 पे था वो रेसिस्टेंस अब कम होता जा रहा है और ये पाथ बना रहा है 22,400 के टारगेट के लिए। तो ये टारगेट शायद हमें परसों तक शायद पूरा भी हो जाए, नहीं तो एंड ऑफ द वीक हमारा पूरा हो जाएगा। इसके बाद का आउटलुक मुझे अभी नहीं समझ में आ रहा है, रीजन बीइंग कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जिसको हम ये कह सकते हैं कि हो सकता है थोड़ा सा एग्जॉशन हमें देखने को मिले। बट ट्वेंटी फोर्थ को आप क्या करेंगे, वैसे मैं इसको रिमाइंड आपको फेब जो थर्सडे का हमारा सेशन रहेगा तब भी करा दूंगा और फ्राइडे को टेलीग्राम पे भी अपडेट कर दूंगा। तो अगर आपने इसको ज्वाइन नहीं किया हुआ टेलीग्राम पर, अगर आप हमारे पार्ट नहीं है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक अवेलेबल है टेलीग्राम का, अदरवाइज अगर आप voodoo trading सर्च करेंगे तो भी आपको मिल जाएगा। और गाइज अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार अभी जाके सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भूलिएगा। उसके बाद में जो भी नया वीडियो आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको फोन पे या आपके डेस्कटॉप पे आपको मिल जाएगा। प्लस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ लिंक्स अवेलेबल हैं जिसमें आपको हमारी वेबसाइट का लिंक मिलेगा, हमारे कोर्सेज के लिंक सारे अवेलेबल हैं वहाँ पे, उसके अलावा टेलीग्राम का लिंक और कुछ डीमेट अकाउंट के लिंक जो मैं यूज़ करता हूँ उनके लिंक्स भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये तो मैंने बता ही दिया कि तीनों अभी भी इंडेक्स हमारे पॉजिटिव हैं। HDFC Bank को नज़र रखेंगे तो I would say सारा का सारा काम आसान हो जाएगा। सपोर्ट हमारा नीचे की तरफ है, तो अगर कल के ट्रेड के लिए हमें अपने आप को प्रिपेयर करना पड़े तो कल का ट्रेड क्या कहता है? कल का ट्रेड ये कहता है कि हम twenty two, twenty two ट्वेंटी टू टू ट्वेंटी के ऊपर। और नीचे की तरफ देखिएगा, अगर आप इसको चेक करते हैं, so this is coming around here. एक तो ये लेवल बनेगा आपका ट्वेंटी टू वन सेवेंटी, पर ये बहुत क्लोज हो जाएगा, मुझे समझ में नहीं आएगा इसमें। थोड़ा सा नीचे करेंगे तो ट्वेंटी टू वन फिफ्टी के आसपास बन रहा है, तो हम रेंज बना सकते हैं ट्वेंटी टू वन सेवेंटी से लेके ट्वेंटी वन फिफ्टी के बीच में। ये जो रेंज बनेगा इसके ब्रेक होने के बाद में आपका यहाँ पर पुट बाय बनता है। टारगेट ट्वेंटी टू वन हंड्रेड का ही मैक्सिमम रहेगा। नो सेल ऑन राइज, दो दिन से हम यही बात कर रहे हैं, बाय ऑन डिप फिर भी बन रहा है, यहाँ भी आप बाय ऑन डिप कर सकते हैं। इसके ऊपर जाने के बाद में आप कॉल बाय करेंगे, पहले पंद्रह मिनट में कोई ट्रेड नहीं लेंगे। जैसे आज देखा आपने लगातार नीचे गिरा और नीचे गिरने के बाद में फिर से सारा का सारा जो भी गिरावट था उसमें रिकवर किया और एक नया हाई बना दिया। ये जब मार्केट नए हाई बनाती हैं उससे पहले की ये नॉर्मल जर्नी होती है, इनको समझना शुरू कीजिए कि मार्केट जब हाई बनाती है तो कैसे मूवमेंट करती है। तो कल यहाँ पर हम बाय ऑन डिप डेफिनेटली कर सकते हैं, बट सेल ऑन राइज मत कीजिएगा और इसके ऊपर जाने के बाद कॉल बाय। और अब हमारे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस चलने शुरू हो जाएंगे, जैसे जैसे मार्केट ऊपर जाएगा तो आप उस अपने ट्रेलिंग स्टॉप लॉस को शिफ्ट कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? दो तीन तरीके से कर सकते हैं। या तो आप पी आर यूज़ कर लीजिएगा, जो भी नीचे आता है, जैसे बाई इनिशिएट होगा तो हर डॉट के ऊपर डॉट बनता है ना, हर डॉट के नीचे अपना स्टॉप लॉस, हर दूसरे डॉट के नीचे अपना स्टॉप लॉस लगा दीजिएगा, तो काफ़ी अच्छा आपको यहाँ पर बेनिफिट मिल जाएगा। और मैक्सिमम स्टॉप लॉस रखिएगा, that is plus minus forty spot के प्राइस में, तो फ्यूचर के प्राइस में आपका बहुत कम हो जाएगा और हेजिंग के साथ चलेंगे तो उससे बढ़िया बात तो कोई है नहीं, ठीक है। तो ये हमारा रहेगा कल का आउटलुक। और कल बैंक निफ्टी का वीकली एक्सपायरी भी है और यहाँ पर 47 का हमारे पास में काफ़ी सपोर्ट है, तो कोई भी मोमेंट उससे नीचे जाएगी तो वो निफ्टी को भी इंपैक्ट करेगी। तो उसके लिए हम देखते हैं बैंक निफ्टी में हमारे पास क्या क्या अपॉर्चुनिटी है, और ये रहेगा हमारा निफ्टी के अंदर। नेक्स्ट हमारा रहेगा बैंक निफ्टी। बैंक निफ्टी का कल हमारा वीकली एक्सपायरी है, तो हम 920 ट्रेड कल नहीं लेंगे, क्योंकि यहाँ से मुझे ऐसा लग रहा है कि स्लो एक पिकअप होगा या थोड़ा सा डाउनफॉल होगा, जो भी होगा, बट वो स्लो रहेगा, तो हमें वो डिजायर्ड रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे। आप चाहें तो जैसे आज हमने फाइनेंशियल निफ्टी में 230 का स्ट्रेटजी लिया था, तो 230 का स्ट्रेटजी डेफिनेटली एक बहुत अच्छा मोमेंटम रहेगा हमारे लिए और ये डेफिनेटली बनता है। तो आप चाहें तो कोई ट्रेड अगर पूरा दिन ना बने तो 230 पे आप बैंक निफ्टी में एक ट्रेड ले सकते हैं। उसके अलावा अगर आप देखेंगे बैंक निफ्टी ने ये हमारा सेकंड ऑफ फेब को, सॉरी ट्वेल्थ ऑफ फेब को एक लो बनाया था, उसके बाद में लगातार बैंक निफ्टी इसी ट्रेंड लाइन के ऊपर राइज कर रहा है और ये ट्रेंड लाइन अब शिफ्ट हो गया है 46,900 के नीचे। आज भी अगर आप देखेंगे तो थोड़ा सा दो तीन मिनट के लिए, तीन मिनट के लिए 46,900 को उसने ब्रेक किया था, लेकिन वहाँ पे होल्ड नहीं कर पाया और उसके बाद में वहीं से रिकवर कर गया। तो कल अगर ऐसा होता है नाइन हंड्रेड नाइन फिफ्टी के नीचे ब्रेक होने के बाद में वो उसको होल्ड कर लेता है, तो यहाँ पर आपका पुट बाय बनेगा। ऊपर की तरफ अभी अगर हम बात करें ओआई को लेकर, ओआई पे हल्का फुल्का मैं कहूँगा 47,200 का आ, थोड़ा सा इमीडिएट रेसिस्टेंस है। ऐसा लग रहा है कि वो आराम से because of HDFC bank take out कर लिया जाएगा, बट फिर भी आपको हमेशा प्रिपेयर होना चाहिए कि आपके लिए अगला हर्डल कहाँ पर है।
इसके ब्रेक होने के बाद में आपका कॉल बाय क्लियर बनता है। एक पॉइंट ये बन गया, दूसरा पॉइंट हमारे पास 47,000 का है। इसको कैसे डील करेंगे? मान लीजिएगा ओपनिंग के टाइम ही एक बार नीचे जाता है और वापस आके इसके ऊपर होल्ड करके भागता है, तो यहीं पर आपका बाय ऑन डिप भी बनता नजर आ रहा है 47 पे, और फाइनली 230 पे तो आपका एक ट्रेड ऑलरेडी रेडी है। सो ये रहेगा हमारा बैंक निफ्टी में। Next would be financial Nifty. Financial Nifty में देखिए, ये कल हमने डिस्कस किया था कि हमारा लॉन्ग टर्म रेसिस्टेंस था, उसके ऊपर इसने क्रॉस करके क्लोजिंग दिया है तो बाउंस बैक बनता है। तो एक दिन पहले ही इंडिकेशन आ गया था चार्ट वाइज भी और ओआई वाइज भी कि हमारा एक अच्छा सा मूव बनेगा, इसलिए हमने आज मॉर्निंग में सबसे पहले फाइनेंशियल निफ्टी को ही पिक किया था। और उसके देखिए यहाँ से एक बड़ा सा राइज हमें देखने को मिला। क्लोजिंग 2800 के अराउंड है। अगर आप चेक करेंगे तो यहाँ पर हमारे पास 2830 के ब्रेक होने के बाद में कोई भी मोमेंटम बनेगा, और नीचे की तरफ अगर आप देखेंगे तो 2770 से लेकर सेवन सिक्सटी मैक्सिमम मैं कहूँगा, ये अगर क्रॉस करता है तो ही आपका कोई सेल इंडिकेटर रहेगा। और यहाँ पर आपका पहला टारगेट रहेगा 2700 का, क्योंकि ये लेवल आज पूरा दिन देखिए उसने अपने आप को होल्ड करके रखा हुआ था, वहीं से बाउंस बैक किया है। और इसको आप और भी कैसे चार्ट वाइज कैसे डील कर सकते हैं वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। आप करना क्या है, जो नीचे के हमारे जितने भी लोज है ना सबको कनेक्ट कीजिएगा ऐसे और यहाँ पर ऐसे, तो कोई भी मोमेंटम इस लाइन के नीचे आता है ना वही आपके लिए पुट बाय बनेगा। क्लोजिंग वाइज 2800 का है, तो ऊपर की तरफ eight twenty, eight thirty, eight twenty, नीचे की तरफ सेवन सेवेंटी और सेवन सिक्सटी के आसपास आप आराम से कॉल और पुट बाय करते हैं। यहाँ पर सेल ऑन राइज कल भी नहीं करेंगे। यहाँ पर भी हम 27,800, अगर मान लीजिए नीचे आता है और वापस जाता है ऊपर, तो ज़्यादा डिफरेंस तो हमने पहले भी लिया नहीं है, मैक्सिमम थर्टी पॉइंट का लिया है, तो आप चाहें तो 20 पॉइंट नीचे भी बाय कर सकते हैं इन केस वो इसी तरह का मोमेंटम शो करे और नीचे गिरता है because of some profit booking, तो ये भी वही लेवल है जिसके ऊपर आपका वापस से बाय ऑन डिप बन सकता है। तो 770 के ब्रेक होने के बाद में पुट बाय और यहाँ पर अपना टारगेट कंप्लीट। ये नीचे जाएगा तो ऐड कीजिएगा, अदरवाइज ये काफ़ी अच्छी मोमेंटम रहेगी, यहीं से बाउंस करता है तो बाउंस और बाय ऑन डिप भी बनेगा फाइनेंशियल निफ्टी में। आज के स्टॉक में तो हमें कोल इंडिया ने ज़्यादा अच्छा मोमेंटम दिया, तो बाकी तो हमारे ऑलमोस्ट फ्लैट ही रहे। पहले फर्स्ट हाफ में नीचे गिरे, उसके बाद में सेकेंड हाफ में रिकवर कर गए, तो लगभग दोनों तरफ ट्रेड बन रहा था। आज कल के अगर स्टॉक्स की बात करें तो यहाँ पर हमारा पहला पिक बन रहा है चोला फाइनेंस। देखिए चोला फाइनेंस ने क्या किया था, इस लेवल को चेक करते हैं, ये पूरा पूरा इसने फॉर्मेशन बनाया हुआ है। यहाँ से पहला सपोर्ट होल्ड नहीं कर पाया, वापस से इधर होल्ड किया, बाउंस किया, नीचे आया, फिर वापस, फिर से देखिए वापस। तो आइडली ये जो पॉइंट बन रहा है हमारा, ये पॉइंट एक डिमांड जोन हो सकता है, लेकिन ये दो बार आने के बाद ये दोबारा जो इतना फ्रीक्वेंटली हिट किया ना, बस ये एक ऐसा पॉइंट है जो ये कहता है कि ये इसको ब्रेक कर सकता है। तो हमें अपना आउटलुक उसी के अकॉर्डिंग लेकर चलना चाहिए। अगर हम बात करते हैं, थोड़ा सा इसको अब मैं स्क्वीज कर लेता हूँ, स्क्वीज का मतलब एक्सपेंड कर लेता हूँ। अगर हम इसके लोअर की बात करें तो इसका जो लो बना है 1090 बना है, तो हमारे लिए यही लेवल 1090, ऊपर की तरफ बात करें तो 1105।
ये लेवल ब्रेक करेगा तो ये पैटर्न कंटिन्यू करेगा और हम यहाँ पर अपना सेल कर सकते हैं। ये अगर वापस बाउंस बैक करता तो याद रखिएगा एक बार 1100 के आसपास, 1105 के आसपास 15 मिनट ट्रेड करे, 20 मिनट ट्रेड करे, उसके बाद अगर ये इस लेवल को होल्ड करता रहा तो वापस से बाय बनेगा और यहाँ पर आप अपना बाय इनिशिएट करते हैं। मैक्सिमम स्टॉप लॉस इसमें 8 पॉइंट का होना चाहिए। अगर मेरे अकॉर्डिंग चलेंगे तो ब्रेकआउट होने के बाद में जो भी पहला लो बनेगा उस लो के नीचे स्टॉप लॉस डालेगा, ये, ये भी ज़्यादा लगेगा उसके बाद में, और फॉल करते वक्त जो भी ये पॉइंट बनेगा यहाँ पर आपका स्टॉप लॉस रहेगा और ये रहेगा चोला फाइनेंस के अंदर। हमारा अगला पिक रहेगा डीएलएफ। डीएलएफ में कल आपने देखा था कि थोड़ा सा सेक्टर रोटेशन में आईटी और रियलिटी का नाम आ रहा है, और जैसे अभी हमने कहा कि मार्केट जब ऊपर जाती है तो बार बार थोड़ा सा नीचे आती है, और जब कोई करेक्शन आती है तो पहले वो पुश किया जाता है ऊपर ताकि और ऊपर से हम अपना प्रॉफिट बुक कर सकें। तो यहाँ पर कुछ ऐसा होता है तो कल भी हमें काफ़ी अच्छी मोमेंटम देखने को मिलेगी। तो हम 870 ब्रेक होने के बाद में यहाँ पर अपना बाय इनिशिएट करेंगे। मेरा लेवल सेम रहेगा, एक बार ऊपर जाने दीजिएगा, जो भी लो बनेगा उसमें स्टॉप लॉस रखेगा। मैक्सिमम अदरवाइज अगर आप चाहें तो 6 से 7 पॉइंट का इसमें आपका स्टॉप लॉस बनता है। नीचे की तरफ देखेंगे तो 858 के ब्रेक होने के बाद में 30 मिनट टाइम फ्रेम पर देखेंगे तो आपको क्लियर नजर आएगा। ये ब्रेक होने के बाद में मैंने ये क्यों पिक किया है, क्योंकि ये रिसेंट हाई भी हमारे पास है। इतना मैक्सिमम आपके 6 पॉइंट का डिफरेंस तो आ रहा है, 2 पॉइंट नीचे अगर मिल भी जाएगा तो क्या आ, हमारा ज़्यादा फायदा होगा, तो 2 पॉइंट ऊपर ले लीजिएगा, सिक्योर ट्रेडिंग होती है। और यहाँ पर मैं कह सकता हूँ आप सेल ऑन राइज भी करते हैं, इनकेस ऐसा होता है कि 870 को ब्रेक ना कर पाए या ब्रेक करके तुरंत नीचे आ जाए तो इसी लेवल पे आप सेल ऑन राइज कीजिएगा। और अदरवाइज अगर फ्लैट ओपन करता है मार्केट, ऊपर ना जाके नीचे गिरता है, तो इसके नीचे आप सेल इनिशिएट करते हैं। और गाइज ये जहाँ पर जो भी एनालिसिस कर रहे हैं मेरी पर्सनल एनालिसिस है, कोई भी ट्रेड अगर आप लेते हैं पहली बात तो अपने एनालिसिस खुद कीजिएगा, सीखिएगा, समझिएगा और एक बार अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह कर लीजिएगा कोई भी ट्रेड लेने से पहले। यहाँ पर हम सिर्फ आपको चार्ट ट्रेडिंग और मार्केट कैसे मूव करती है सिखाते हैं। और ये हमारा रहेगा डीएलएफ। हमारा अगला पिक है ICICI Pru Life. ICICI Pru Life ने क्या किया है, पहले तो एक बार थोड़ा सा फॉल आया, उस फॉल के बाद में लगातार हाई पे हाई बना रहा है और अच्छे से परफॉर्म भी कर रहा है एक चैनल में। यहाँ पर ये थोड़ा सा करेक्शन आया है। करेक्शन कैसे आया है अगर इसको आप देखेंगे तो यहाँ पर ये वाला पार्ट है, तो इस पार्ट के नीचे जाता है तो यहाँ पर आपका सेल बनता है और ये पार्ट निकल के आ रहा है 518 के अराउंड। ऊपर की तरफ 524 हमारा ये जो जोन है इसके ऊपर जाएगा तो हमारा बाय इनिशिएट होगा। सो इस लेवल के ब्रेक होने के बाद में आप अपना बाय ले सकते हैं और ये लेवल नीचे आता है और हिट करता है एक दो बार, मतलब पहली बार में अटेम्प्ट नहीं करना चाहिए। कम से कम मैं आपसे कहता हूँ कि एक यहाँ पर एक कैंडल गिरा 5 मिनट का, दूसरा कैंडल डिसाइड करता है कि ट्रेड बनेगा नहीं बनेगा, इस कैंडल पे ट्रेड कभी नहीं बनता। और अगर पेशेंस है, आधे घंटे बाद तक वो यहाँ ट्रेड किया, उसके बाद हिट किया वापस चलना शुरू किया, तो आधे घंटे भी वेट करना पड़ेगा, उसके बाद आप यहाँ ट्रेड लीजिएगा, एक दो पॉइंट ऊपर नीचे हो सकता है। तो ये रहेगा हमारा आईसीआईसीआई प्रू लाइफ। हमारा अगला पिक रहेगा एसबीआई कार्ड। एसबीआई कार्ड ने काफ़ी लंबे टाइम तक 720 को एज अ रेसिस्टेंस की तरह यूज़ किया। देखिएगा ये रहा, ये लेवल पे बार बार हिट कर रहा था और अब कल ही इसने इस लेवल को ब्रेकआउट किया। ब्रेकआउट करने के बाद में अगर आप चेक करेंगे रीटेस्टिंग भी हो गई है, ये एक बहुत अच्छा साइन होता है। और उसके बाद ये भागा है ऊपर की तरफ।
जब ये ऊपर की तरफ भागा है तो यहाँ पर आपके पास जो हर्डल निकल के आएगा वो रहेगा 745 का। तो हम इस लेवल के ऊपर जाने के बाद में बाय यहाँ इनिशिएट करेंगे। 53 और 60 के टारगेट रहेंगे, फोर, सॉरी, 5 और 6 पॉइंट का मैक्सिमम आपका स्टॉप लॉस बनना चाहिए। और नीचे की तरफ अगर आप देखेंगे तो सारे लोज को कनेक्ट करिएगा, ये यहाँ पर आके वैसे भी देखिएगा इसी लेवल से भागा था, तो ये आपका पॉइंट दोनों तरफ से 736 का बन रहा है। ये ब्रेक अगर नीचे ऊपर से नीचे तरफ करता है तो यहाँ पर हम अपना यहाँ पर buy on dip sell on rise नहीं करेंगे, लेवल के अकॉर्डिंग चलेंगे। और इसके ब्रेक होने के बाद हम सेल इनिशिएट कर सकते हैं एसबीआई कार्ड के अंदर। और गाइज ये रहेगी हमारी एनालिसिस फॉर टुमारो। जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा अगर कंटेंट पसंद आता है। मिलेंगे अगली वीडियो में, until then take care guys, have a nice day, bye bye.